नमस्कार दोस्तों डी फाइव चैनल हिंदी देख रहे सभी दर्शकों का मैं ध्रमेंदर संदू स्वाक्त करता हूँ गर्मियों का तोफा और फलों का राजा आम ज्यादातर लोगों को पसंद होता है आम खाने में तो स्वादिष्ट होता ही है साथ ये कई परकार की शारेरिक समस्याओं को भी दूर करता है आज हम आपको आम खाने से होने वाले स्वास्ते लाब के बारे में जानकारी देंगे आम में पोटेशियम, मेगनेशियम और कॉपर जैसे खनीज बदार्थों के साथ ही बीटा केरोटिन, क्वास्टिन और एस्ट्रा गालीन जैसे ततो भी भरपूर मात्रा में पाये जाते हैं इसके लावा आम में फाइबर, विटामिन B6, विटामिन A और विटामिन C भी होता है गर्मी के मौसम में कई किसमों का आम बाजार में उपलब्ध होता है भारत में आम की एक हजार से अधीक किसमें पाये जाती हैं आम का उप्योग केवल फल के रूप में ही नहीं होता बलकि आम का इस्तेमाल सबजी, चटनी, अचार, शेक, पन्ना, चूस, केंडी, खटाई और आम पापड बनाने के लिए भी किया जाता है इसके अलावा आम को सुखा कर इसका आम चूर या आम चूर भी बनाया जाता है जिसका उप्योग कई परकार की खाने पीने की चीजों के स्वाद को बढ़ाने के लिए होता है पाचन तंतर के लिए है फाइदे मन आम खाने से पाचन तंतर में भी सुधार होता है आम एक प्राकरितिक पाचक है जो पाचन परक्रिया में सहाइक सिध होता है आम के सेवन से अपच्च और एसेड़ी टी जैसी समस्याओं से शुटकारा मिलता है आम में भोजन को पचाने वाले एंग्जाइन्स होते हैं जो भोजन को पचाने में मदद करते हैं और पेट की समस्याओं से रहा दिलाते हैं रोग प्रतिरोधक शम्ता बढ़ाने में करे मदद नेमित रूप में आम खाने से शरीर की रोग प्रती रोधक शम्ता बढ़ती है आम में पाया जाने वाला बीटा केरोटे नामक तत्व रोग प्रती रोधक शम्ता को बढ़ाने में मदद करता है जिससे सरदी जुकाम और कई परकार के संक्रमन से बचाव होता है लू लगने से करे बचाव गर्मी के मौसम में आम का सेवन लू से बचाव करता है इसके लिए कच्चे आम के रस और पानी का मिश्रन बना कर पीना फायदे बंद रहता है इससे शरीर को ठंड़क मिलती है गर्मी के मौसम में दुपहर के समय घर से बाहर निकलने से पहले एक गिलास आम का पन्ना पीकर निकलने से धूप के परभाव और लू लगने से बचा जा सकता है आम का पन्ना शरीर में पानी के स्तर को सही रखने में सहायता करता है बलड प्रेशर को करे कंट्रोल आम में बलड प्रेशर को नेंतरित करने वाले गुन पाये जाते हैं हाई बलड प्रेशर की समस्या में आम खाने से फायदा होता है आम में पटेशियम और मेगनीशियम के साथ ही विटामिन भी भरपूर मातरा में पाये जाते हैं यह ततव ब्लड प्रेशर को नेंत्रित करते हैं दिमाग की कारेक शमता को बढ़ाए आम में दिमाग यानी मस्तिशक की कारेक शमता को बढ़ाने वाले गुन भी पाए जाते हैं नेमित रूप में आम खाने से मस्तिशक की कारे परनाली बहतर होती है आम का सेवन यादास्त बढ़ाने में मदद करता है आम में मजूद गलुटामिन एसीड नामक ततव से स्वर्ण शक्ती बढ़ती है खून की कमी को करे दूर आम आइरन का अच्छा स्रोत है आइरन ततव शरीर में खून की कमी को दूर करता है खून की कम यानी एनेमिया को दूर करने के लिए आम का सेवन करने से फाइदा होता है इसके लिए नेमित रूप में आम खाने से शरीर में खून की मात्रा बढ़ती है और एनेमिया के रोग से शुटकारा मिलता है वजन बढ़ाने में करें मदद अगर आपका वजन कम है और आप वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आम का सेवन जरूर करें आम में पाये जाने वाले पोशक तत्व वजन बढ़ाने में मदद करते हैं 150 ग्राम आम में 60 कैलर्जी के करीब उर्जा होती है साथ ही आम में पाया जाने वाला स्टार्च शूगर में परवर्थत होकर वजन बढ़ाने में सहथा करता है कैंसर से करे बचाव आम में मुखे रूप से पैक्टिन नामक फाइबर पाया जाता है ये पैक्टिन फाइबर कॉलिस्टरल के स्टर को कम करता है जिसे कैंसर होने की संभावना कम हो जाती है आम में मौझूद एंटी अक्सिजन्ट कलोन कैंसर, लिकेमिया और प्रोस्टेट कैंसर से बचाव करने में मदद करते हैं तौचा के लिए है गुणकारी आम खाना तौचा के लिए भी फाइदेमान होता है आम खाने से तौचा के बंद पड़े शिदर खुल जाते हैं और मोहां से दूर होते हैं आम खाने के साथ ही आम के गुद्धे को कुछ देर के लिए चेहरे पर लगा कर रखें दस मिनट बाद चेहरे को धोलें इससे भी चेहरे के बंद शिदर खुल जाते हैं साथ ही समय से पहले दिखने वाले बुढ़ापे के लक्षन भी कम होते हैं आम में पाये जाने वाले पोशक तत्व विटामिन सी शरीर में कॉलाजन प्रोटीन का निर्मान करने में मदद करते हैं कॉलाजन बलड बैसल और शरीर के कनेक्टिव टिशू को सुरक्षा परदान करने का काम करती है जिससे उमर से पहले आने वाले बुढ़ापे के लक्षन कम हो जाते हैं आंखों के लिए है लाबकारी गर्मियों के मौसम का उपहार आम आंखों के लिए भी लाबकारी है आम खाने से आंखों की रोशनी बढ़ती है इसके लिए आप आम खा भी सकते हैं और इसका शेक बना कर भी पी सकते हैं आँखों की रोशनी को बढ़ाने के साथ ही आम में पाये जाने वाले तत्व वा विटामिन A आँखों के रोगों जैसे रतोंधी इत्यादी में भी बचाप करते हैं गर्बती महिलाँ के लिए हैं LAPDAIC गरवस्ता के दोरान गरवती महिलाओं में अक्सर खून की कमी हो जाती है इसलिए उन्हें आईरन की जरूरत रहती है लेकिन आम खाने से आईरन की कमी दूर हो जाती है किन्तु आम का सेवन करने से पहले एक बार डक्टर की सलाहत जरूर लेनी चाहिए सुदोतु एती गर्मियों के तौफे आम के और शद्य गुनों से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रही है डी फाइब चैनल हिंदी के साथ